Friends, welcome to my YouTube channel M B R K study. YouTube channel को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक और सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नेक्स्ट अपलोड होने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। ओके गाइज, आज हम लोग भारतीय मूर्तिकला को पढ़ने वाले हैं। ओके गाइज, मूर्तिकला भारतीय उपमहाद्वीप में हमेशा से कलात्मक अभिव्यक्ति का प्रिय माध्यम रही है। भारतीय भवनों के निर्माण और साज सज्जा में जिस तरह से मूर्तिकला का उपयोग किया गया है वह भवनों के सौंदर्य का विशेष कारक है। भारतीय कला का स्वरूप रोचक, सहज और मूर्ति प्रधान है। ऐसा लगता है कि मानो भारत में मूर्तिकार और वास्तुकार अक्सर एक ही व्यक्ति होता होगा। प्राचीन भारत में मूर्तिकला का विकास अन्य ललित कलाओं जैसे स्थापत्य तथा चित्रकला के साथ ही हुआ दिखता है। मूर्तिकार किसी भावना को मिट्टी, पत्थर अथवा धातु से मंदिर की दीवारों या उसके भीतरी भागों में जा जमा देता है। भारत में मूर्तिकला का विकास अनेक रूपों में हुआ है, जैसे मृण्मूर्ति कला, धातु मूर्तिकला, पाषाण मूर्तिकला आदि। एक ओर यहाँ यवन मानव शरीर की दैहिक सुंदरता को दर्शाने में सर्वोपरि थे, वहीं भारतीय अपने अध्यात्म को मूर्तियों में ढालने का प्रयास करने में अद्वितीय थे। यह वह अध्यात्म था जिसमें लोगों के उच्च आदर्श और मान्यताएं निहित थी। जब कलाकार प्रकृति, देवी, यक्षिणी या जनन की प्रतीक नारी या दिव्य सुंदरी की परिकल्पना करता है तो उसकी भाव धनुष की चाप, आँखों वक्र मछली होठ, कमल की पंखुड़ी, बाएं रमणीय लता और पैर केले के वृक्ष की भांति शुंडाकार बनाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि भारतीय कला में आध्यात्मिकता और सौंदर्य बोध दोनों का मिश्रित रूप देखने को मिलता है। भारतीय मूर्ति भारतीय मूर्तिकला को निम्नलिखित कालखंडों में बांट कर देखना श्रेयकर है। सिंधु मूर्तिकला अन्य कलाओं के समान ही भारतीय मूर्तिकला की अत्यंत प्राचीन है। यद्यपि पाषाण काल में मानव अपने पाषाण उपकरणों को कुशलतापूर्वक काट छांट कर विशेष आकार देता था और पत्थर के टुकड़े से फलक नि, निकालते हुए दबाव तकनीक या पटकक तोड़ने की तकनीक का इस्तेमाल करने लगा था। मूर्तिकला का प्राचीनतम साक्ष्य उच्च पुरापाषाण काल से दिख दिखाई देता है, जहाँ की बेलन घाटी में लोहदाना लोहदालना से स्थित निर्मित मृत देवी की मूर्ति प्राप्त हुई है। इसके बाद के कालखंड में भी पाषाण मूर्तियाँ प्राप्त हुई है, परंतु भारत में मूर्तिकला अपने वास्तविक वास्तविक रूप में हड़प्पा सभ्यता के दौरान ही अस्तित्व में आई। सैंधव सभ्यता की खुदाई में अनेक मूर्तियाँ प्राप्त हुई है। इस प्रकार लगभग चार हजार वर्ष पूर्व ही भारत में मूर्ति निर्माण तकनीकी के विकसित होने का प्रमाण मिल जाता है। हड़प्पा सभ्यता की मृणमूर्ति मिट्टी की मूर्ति, मृणमूर्ति किसे कहते हैं? मिट्टी की मूर्ति को मृणमूर्ति कहा जाता है। प्रस्तर मूर्ति तथा धातु मूर्ति तीनों गाड़ी जाती थी। प्रस्तर तथा धातु की मूर्तियां यद्यपि कम है, तथापि वे कलात्मक दृष्टि से उच्च कोटि की है। मृणमूर्ति मनुष्य ने मूर्ति गढ़ने की कला की शुरुआत मिट्टी से की। मिट्टी की छोटी छोटी मूर्तियों को मृणमूर्ति कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता में मृणमूर्ति की साक्ष्य बहुतायत में मिलते हैं। मृणमूर्ति की निर्माण सामग्री के रूप में मिट्टी तथा साक्ष्य प्रमुख हैं। इसके बनाने की विधि अंग प्रत्यंग जोड़कर मूर्ति का निर्माण करना, हाथ के अंगूठे यानी चुटकी का इस्तेमाल करके हड़प्पा में मूर्ति का निर्माण होता था। इसे चिप चिपकवा विधि कहते हैं। मृणमूर्ति के मुख्य विषय हैं सीटियाँ, झुनझुना, खिलौना, पशु पक्षी और नारी पुरुष। इनमें सर्वाधिक मृणमूर्तियाँ सीटियों सीटियों तथा झुनझुनों की है और सबसे कम पुरुषों की। मृणमूर्ति में वर्णित विषयों के आधार पर हड़प्पा की मृणमूर्तियों का उद्देश्य धार्मिक भी नजर आता है और धर्मनिरपेक्ष भी। हड़प्पा से प्राप्त विशिष्ट मूर्तियों के उदाहरण हैं। विवादित गाय मृणमूर्ति लोथल से, विवादित घोड़ा मृणमूर्ति लोथल से, फ्रेंच कट दाढ़ी में पुरुष मृणमूर्ति लोथल से, मृण देवी की दो मृणमूर्तियाँ बनाने वाली बनवावली और राखीगढ़ी से। हड़प्पा सभ्यता की मृणमूर्तियों में पुरुष आकृतियों को श्रृंगयुक्त दिखाया गया है। श्रृंगयुक्त यानी सिंह।
विभिन्न स्थलों से प्राप्त पुरुष मृण्मूर्तियों के साधारण गठन से सूचित होता है कि निर्मा निर्माता कलाकार की इसमें कोई खास रुचि नहीं थी। नारी मृण्मूर्तियों अपेक्षाकृत सुंदर तथा प्रभावोत्पादक हैं। इन्हें गहनों से लादा गया है। इसके मस्तक पर पंखे के समान फैला हुआ आवरण, कानों में गोलाकार कुंडल, गले में कंठा, छाती पर कई लड़कियों वाला हार, कमर में मेखला तथा भुजाओं में भुजबंद प्रदर्शित किए गए हैं। इनमें आंखें, स्तन, आभूषण आदि अलग से चिपकाए गए हैं। नारी मृत मृण्मूर्तियों की प्रचुरता से यह अनुमान लगाया गया है कि संदर्भ लोगों के धार्मिक जीवन में मृत पूजन का विशेष महत्व था। कालांतर में इसी को भारतीय परंपरा में शक्ति देवी, मृत देवी आदि रूपों में मान्यता दी गई है। यानी मृण मूर्ति इस प्रकार। हिलते हुए सिर का पशु खिलौना मोहनजोदड़ो से मिला है। ओके फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अभी तक M B R K study YouTube channel को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट अपलोड होने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। ओके गाइज, I hope कि आप लोग बेल आइकन को दबा दिए होंगे, लाइक भी कर दिए होंगे। अब नेक्स्ट अब नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Okay guys.